Rss प्रमुख मोहन भागवत चाहते हैं कि आरक्षण पर सौहार्दपूर्ण वातावरण में समर्थक और विरोधी आपस में चर्चा करें। इसके साथ ही आरक्षण का मसला एक बार फिर से चर्चा में आ गया है। क्या ऐसी चर्चा के जरिए Rss और भाजपा आरक्षण को मजबूत करना चाहती है या फिर इनका इरादा आरक्षण के संवैधानिक प्रावधानों को नष्ट करना है? यह सवाल अब उठने लगा है, क्योंकि अनुच्छेद तीन सौ सत्तर के बाद भाजपा का अगला निशाना आरक्षण को ही माना जा रहा है। जिस तरह Bjp ने अनुच्छेद तीन सौ सत्तर को खत्म करके वाहवाही लूटी है और तीन तलाक को अपराध बना दिया है, उसके बाद ये आशंका होने लगी कि भाजपा अपने कोर वोट बैंक यानी कि सवर्ण तबके को खुश करने के लिए कोई बड़ा कदम उठा सकती है। ऐसा भी माना जाने लगा है कि अब उसका निशाना ओबीसी का आरक्षण हो सकता है। ये आशंका इसलिए भी है क्योंकि Rss से लेकर भाजपा तक के तमाम नेता समय समय पर आरक्षण खत्म करने की मांग करते रहे हैं। आज़ाद भारत में देखा जाए तो संवैधानिक बाध्यता के कारण अनुसूचित जाति जनजाति के लिए आरक्षण का प्रावधान एक मजबूरी बन गई थी, परंतु अन्य पिछड़ा वर्ग की जनसंख्या का सही आंकड़ा न होने का बहाना बनाकर इस वर्ग के आरक्षण को दशकों तक संविधान की किताबों में निष्क्रिय अनुच्छेद के रूप में पड़ा रहने दिया गया। आखिरकार आज़ादी के तिरालीस साल बाद केंद्रीय नौकरियों में सत्ताईस परसेंट ओबीसी आरक्षण देकर मंडल कमीशन की रिपोर्ट की एक सिफारिश लागू की गई। रिपोर्ट लागू होने के बाद से ही इसमें समय समय पर काट छाट की जाती रही। अब दो बार प्रचंड बहुमत से सत्ता में आई भाजपा नीत मोदी सरकार ने तो आरक्षण को रौंदने का मन बना लिया है। इसके लिए मैं आपको कुछ उदाहरण भी देना चाहूँगा जो इस प्रकार है। S C S T promotion में आरक्षण के मुद्दे पर सरकार के उदासीन रवैये के कारण ही सुप्रीम कोर्ट ने इसे राज्य सरकारों की दया पर छोड़ दिया है। इस संदर्भ में कर्नाटक सरकार के मामले में सुप्रीम कोर्ट के फैसले को देखा जा सकता है। ओबीसी का कई नौकरियों में कट ऑफ सामान्य से अधिक जाने लगा है। रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के विभिन्न ग्रुपों के ओबीसी का कट ऑफ सामान्य वर्ग से अधिक रहा है। इससे पूर्व राजस्थान लोक सेवा आयोग और अन्य परीक्षाओं में भी यह प्रवृत्ति देखी गई है, वो भी तब जब वहां भाजपा की सत्ता रही है। एन ई टी यानी कि मेडिकल कॉलेजों में दाखिले के लिए होने वाली प्रवेश परीक्षा में भी एक आध राज्यों को छोड़कर सभी राज्यों में ऑल INDIA कोटे के अंतर्गत सीटें खत्म कर दी गई है। ओबीसी श्रेणी में आवेदन करने पर दाखिला नहीं हो पाता है, इसलिए ओबीसी बच्चे अब सामान्य के रूप में ही आवेदन करने लगे हैं। भाजपा सरकार आरक्षण को बेअसर तो लगातार करती ही जा रही है, लेकिन साथ ही वह आरक्षण के खिलाफ जनमत भी तैयार कर रही है। भाजपा और Rss के नेता समय समय पर ऐसे बयान देते रहे हैं जिनमें आरक्षण को प्रतिभाओं के साथ होने वाला अन्याय बताया जाता है। इसे देश के विकास से भी जोड़ दिया जाता है।
बड़ा सवाल यह है कि जो आरक्षण ठीक से लागू ही हुआ नहीं, वह अगर हट भी जाए तो क्या फर्क पड़ेगा। इसका जवाब यदि सुनना है तो हम आपको ए पी आई के राष्ट्रीय अध्यक्ष VijayManakar के वो बयान सुनाना चाहेंगे जो उन्होंने आरक्षण, प्रमोशन में आरक्षण, ओ बी सी आरक्षण और निजी क्षेत्रों में आरक्षण को लेकर दिए हैं, जिससे आप भली भांति आरक्षण का पूरा गणित समझ सकते हैं।
ओ बी सी जो लोग हैं वो ज़्यादातर आरक्षण के विरोध में ज़्यादा नज़र आते हैं, समर्थन में ज़्यादा नहीं दिखाई देते। ऐसी स्थिति में कैसे ये संभव हो पाएगा?
नहीं, अगर मान लीजिए ओ बी सी पचास प्रतिशत है और ओ बी सी का केवल चौदह प्रतिशत रहेगा तो वो कभी कलेक्टर कमिश्नर बन नहीं पाएंगे। यदि कलेक्टर कमिश्नर नहीं बन पाएंगे तो जो पॉलिसी होती है, पॉलिसी का जो इम्प्लीमेंटेशन होता है, पॉलिसी को बनाने में जो ब्यूरोक्रेसी का रोल होता है सेक्रेटरी लेवल से लेकर और उसके इम्प्लीमेंटेशन में जो जो डी एम और एस डी एम तक का जो रोल होता है, उसमें अगर ओ बी सी नहीं होगा तो कभी भी ओ बी सी कम्युनिटी का डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा। तो जो पार्टियां ऐसा दुष्प्रचार कर रही है, मैं समझता हूं कि उन पार्टियों को मेरे तरफ से बड़ा स्ट्रॉन्ग जवाब है कि आप जो है Reservation को कम करने की ज़रूरत नहीं, बढ़ाने की ज़रूरत है। Reservation ओ बी सी का चौदह से चालीस प्रतिशत करने की ज़रूरत है, प्राइवेट इंडस्ट्री में Reservation लाने की ज़रूरत है और मिलिट्री और आर्म्ड फोर्सेस में भी Reservation लाने की ज़रूरत है और साइंटिफिक एंड टेक्निकल पोस्ट में भी Reservation लाने की ज़रूरत है। जनता से कहूँगा कि ऐसी पार्टियों के बुलावे में ना आए और ऐसा जो कह रहे कि हम Reservation को कम करेंगे या समाप्त करेंगे, वो पार्टीज़ को वोट ना दे और ए पी आई जैसी अच्छी पार्टीज़ को वोट दे ताकि हम इसको फाइ, इनको फाइट आउट करके जो है ये तमाम चीज़ों को एक्सपांड कर सकें।
Bjp जैसी पार्टियां इस समय आरक्षण को लेकर प्रचार की कि आरक्षण की वजह से देश पिछड़ रहा है, आप कितना इत्तेफाक रखते हैं इससे?
नहीं, ये जो देश पिछड़ रहा है वो तो पिछड़ रहा है जातीय पूंजीवाद के वजह से और धर्मांधता के वजह से, हिंदुत्व के वजह से पिछड़ रहा है। अभी आप मुझे एक बात बताइए, धर्म देश के धार्मिक संस्थाओं में सौ लाख करोड़ की संपत्ति है, किसके काम की है? वो क्यों वहाँ पर पड़ी होनी चाहिए? कोई भी धार्मिक जो है संस्था हो उसमें पड़ी हुई है। अगर तेरह लाख करोड़ एन पी ए हो गया तो मोदी जी की गवर्नमेंट ने क्या किया? या पचास लाख करोड़ रुपया छोड़ दिया अब दो हज़ार नौ से कांग्रेस और Bjp दोनों पार्टीज ने मिलके। वो पैसा अगर मान लो किसानों के लिए डेवलपमेंट पे आता, S C S T O B C minorities के डेवलपमेंट पे आता, शिक्षा पर आता, हॉस्पिटल पर आता, रोजगार पर आता, तो क्या भारत आगे जाता या पीछे जाता? तो मैं समझता हूँ आरक्षण से देश पीछे नहीं जा रहा है, देश पीछे जा रहा है हिंदुत्व के वजह से, देश पीछे जा रहा है जातीय पूंजीवाद की वजह से, देश पीछे जा रहा है संप्रदायवाद की वजह से।
आज भी भारत के आजादी के सत्तर साल बाद भी ओ बी सी का जो है वो बहुत बड़ा मेजर प्रॉब्लम है। क्या मेजर प्रॉब्लम है, मैं आपको एक छोटा डेटा बताना जरूरी समझता हूं। भारत सरकार के जो वेरियस डिपार्टमेंट्स है, उन डिपार्टमेंट्स के सत्तर इकहत्तर डिपार्टमेंट्स में ग्रुप ए सर्विसेज में जो सत्ताईस प्रतिशत ओबीसी है उसमें सोलह प्रतिशत बैकलॉग है। ग्रुप बी के अंदर में फिर सोलह प्रतिशत बैकलॉग है। ग्रुप सी के अंदर ओबीसी में आठ प्रतिशत बैकलॉग है। महत्वपूर्ण बात है, ग्रुप ए के अंदर सोलह प्रतिशत बैकलॉग, ग्रुप बी के अंदर सोलह प्रतिशत बैकलॉग, ग्रुप बी के ग्रुप सी के अंदर आठ प्रतिशत बैकलॉग और शेड्यूल्ड कास्ट का वन परसेंट बैकलॉग बैकलॉग है ग्रुप ए में और वन पॉइंट सेवन परसेंट ट्राइबल्स का बैकलॉग है। लेकिन जब हम जनरल कैटेगरी को देखते हैं तो अठारह पॉइंट वो सरप्लस है, यानी देश में जो पंद्रह बीस प्रतिशत जनरल कैटेगरी के लिए जो आबादी है, ग्रुप ए में लगभग सत्तर परसेंट उनके ऑफिसर्स है और ग्रुप बी के अंदर में सड़सठ परसेंट उनके ऑफिसर्स है। ये एक बड़ा लेटेस्ट डेटा है जिसको मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। यानी भारत के आजादी के सत्तर साल बाद भी ग्रुप ए और ग्रुप बी सर्विसेज में जहां क्लास वन और क्लास टू ऑफिसर्स होते हैं वहां पर ओबीसी का आज भी सोलह प्रतिशत बैकलॉग है। ये एक महत्वपूर्ण बात है जिसको ध्यान में देने की जरूरत है।
उनका जो जीवन मानक स्तर है उसको ऊपर ला सकता है या उनका।
देखो, तीन तरह के डेवलपमेंट करने पड़ते हैं, रादर चार तरह के हैं। एक तो जिसको हम कहते हैं ह्यूमन डेवलपमेंट, दूसरा कहते हैं सोशल डेवलपमेंट, तीसरा कहते हैं इकोनॉमिक डेवलपमेंट, चौथा कहते हैं एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी। अभी जो डेवलपमेंट के मॉडल्स पूरे दुनिया में जो रिसर्च हो रहे हैं उसमें ये कहा जा रहा है कि केवल आपके देश में पैसा आ जाने से लोगों का जीवन मानक ऊपर नहीं आता, तो उनके मानव विकास करने की ज़रूरत है। मानव विकास में उच्च शिक्षा होनी चाहिए, रोजगार होना चाहिए, उनको घर होना चाहिए, उनको प्रोविडेंट फंड पेंशन होना चाहिए, उनकी स्वास्थ्य की गारंटी होना चाहिए और उनको अपॉर्चुनिटी होना चाहिए कि टैलेंट ग्रोथ होना चाहिए, जो भी क्षेत्र में वो जाना चाहे उसके लिए उनको अपॉर्चुनिटी होना चाहिए। सोशल विकास का मतलब जो भेदभाव है, जैसे S C S T O B C पिछड़ा है, माइनॉरिटी पिछड़ा है, इसको समाप्त किया जाए, सारे वर्गों को ऊपर ले जाया जाए तो उसको सोशल डेवलपमेंट कहा जाता है। इकोनॉमिक डेवलपमेंट में बहुत ज़्यादा गरीब बहुत ज़्यादा अमीर ना हो, उसको इकोनॉमिक डेवलपमेंट कहा जाता है। पर्यावरण एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी, आप जितना भी डेवलपमेंट कर रहे हैं, चाहे रोड बनाओ, ब्रिज बनाओ या और कुछ बनाओ, लेकिन पर्यावरण का बैलेंस मेंटेन करो, उसको एनवायरमेंटल डेवलपमेंट कहा जाता है। तो चार तरह के विकास, human development, social development, economic development and environmental development. ये पूरी जो नीति हमने डिक्लेयर की है वो पूरी नीति जो है ये चारों डेवलपमेंट को लेकर है।
डिस्क्रिमिनेशन को दूर करना है, भेदभाव को दूर करना है, तो जितना स्टेट का इंस्टीट्यूशंस है और जितना प्राइवेट का पैराफर्नेलिया है या जितना नॉन स्टेट एक्टर्स है, सब में एंटी डिस्क्रिमिनेशन पॉलिसी लागू होनी चाहिए। साउथ अफ्रीका में Reservation है ना जुडिशरी में, डाइवर्सिटी के हिसाब से माइनॉरिटीज़ को और महिलाओं को जो है, एशियंस को जो रिप्रेजेंटेशन है ना यू के के कोर्ट में, यू एस के कोर्ट में है ना, फिर भारत में क्यों नहीं? भारत के कोर्ट में आज एक आदिवासी जज क्यों नहीं है, ओ बी सी का जज क्यों नहीं है, शेड्यूल कास्ट का जज क्यों नहीं है, तो महिलाएं जजेस क्यों नहीं है? तो इसीलिए जो है Reservation इन जुडिशरी जो है, क्योंकि जुडिशरी जो है ये भी स्टेट है ना, पार्लियामेंट जो है ना, legislature, executive and judiciary, they are the three organs of the state. तो वो स्टेट है, तो जहां स्टेट है वहां Reservation एक्सटेंड होना चाहिए, और प्राइवेट सेक्टर भी अगर स्टेट एडेड है तो उसमें भी Reservation एक्सटेंड होना चाहिए।
सौ में तेरह रुपया केवल सरकारों के पास है, सत्तासी रुपया प्राइवेट सेक्टर और हाउस होल्ड्स के पास है, प्राइवेट हाउस होल्ड्स के पास है। हम क्या मांग रहे हैं? Reservation in promotion. क्यों? जब भारत में एल पी जी हो रहा था नाइनटीन नाइंटी वन में, तब ये जो सो कॉल्ड पार्टीज थी उन्होंने क्यों नहीं कहा कि अगर भारत में आपको इकोनॉमिक रिफॉर्म्स करने की जरूरत है तो इस प्राइवेट सेक्टर के अंदर में हमको Reservation होना चाहिए, अफर्मेटिव एक्शन होना चाहिए, हमारे लोगों को मैनेजमेंट में नौकरी होना चाहिए, वर्किंग क्लास में नौकरी होना चाहिए, और हमारे जितने छोटे बड़े उद्योगपति है उनको भी कॉन्ट्रैक्ट बिजनेस का मिलना चाहिए। ये पार्टियों ने आज तक क्यों नहीं कहा आपको देश के अंदर में? अब कह रहे हैं कि हम प्राइवेट, हम reservation in private sorry reservation in government promotion के लिए फाइट करेंगे। अरे जॉब्स है कहां गवर्नमेंट के पास? To whom you are fooling the people of India? आज चौदह परसेंट जो ऑर्गेनाइज सेक्टर में जॉब्स है, वो चौदह परसेंट ऑर्गेनाइज सेक्टर के जो जॉब्स है उसमें पांच प्रतिशत से ज्यादा गवर्नमेंट में नौकरियां नहीं है, नौ परसेंट से ज्यादा ऑर्गेनाइज सेक्टर में नौकरियां है, और तिरानवे percent of the sorry तिरासी percent of the Indian jobs are the unorganised sector. फेरी वाला, मेहनत मजदूरी, छोटा कॉन्ट्रैक्टर, आप जो है किसान, ये सब अनऑर्गेनाइज सेक्टर है। यानी भारत के अंदर में तिरासी जॉब सौ में ये असंगठित क्षेत्र में है और तेरह जो संगठित क्षेत्र में है उसमें केवल पांच सरकार के पास है। अभी आप कह रहे हो हम केवल सरकारी नौकरी में Reservation मांगेंगे, हम केवल बजट में पैसा मांगेंगे, तो आपकी आर्थिक कंडीशन कभी भी सुधरने वाली नहीं है, आपकी सामाजिक आर्थिक कंडीशन कभी सुधरने वाली नहीं है। ये तमाम जो चीजें हैं, and you can not claim them as rights because the human rights have not been incorporated in the Constitution of India. And all these political parties, they are befooling the people of India. Congress ने बेवकूफ बनाया, Bjp बेवकूफ बनाया, और बहुजनों की बात करने वाली पार्टियों ने भी आपको बेवकूफ बनाया। आज तक प्राइवेट सेक्टर के अंदर में जब उदारीकरण हुआ, तब आपके एम पी पार्लियामेंट में थे, क्यों नहीं पार्लियामेंट में एक बिल लाया, क्यों नहीं कानून लाया कि प्राइवेट सेक्टर में Reservation होना चाहिए, हमारे लोगों को बिजनेस मिलना चाहिए? आप तो पार्लियामेंट में थे, आपने ये काम नहीं किया, लेकिन VijayManakar ये काम कर रहा है।